Hello guys, welcome back to my channel learn easy English language. मैं आपका दोस्त Abuzer. आज हम फिगर ऑफ स्पीच में synecdoche और Metonymy के बारे में बात करेंगे, जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पूछा जाता है। अगर आप लिटरेचर पढ़ रहे हैं तो उसमें भी synecdoche और Metonymy का इस्तेमाल किया जाता है, तो उसके बारे में आज हम डिटेल से बहुत आसानी से समझने की कोशिश करेंगे। पहला है synecdoche. Synecdoche is a figure of speech. ये क्या है? फिगर ऑफ स्पीच है या लिटरेरी डिवाइस इसको हम कह सकते हैं। इन विच, जिसमें क्या होता है, अ पार्ट ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का एक पार्ट यानी एक टुकड़ा, एक हिस्सा, इज़ यूज्ड, इस्तेमाल किया जाता है, टू सिग्निफाई, बताने के लिए, the whole, उस पूरे चीज़ को, और वाइस वर्सा या उसके विपरीत, यानी किसी पार्ट से हम होल को बताएंगे या किसी होल यानी पूरे से किसी पार्ट को बताएंगे, दोनों हो सकता है। चलिए एग्जांपल समझ लेते हैं। जैसे एक सेंटेंस दिया हुआ है, इंडिया वन द मैच, हिंदुस्तान ने मैच जीत लिया। यहाँ पर जो इंडिया लिखा हुआ है, इंडिया जो है ये होल है यानी पूरा है, हिंदुस्तान है, पूरा भारत है, इसमें एक सौ सैंतीस करोड़ लोग रहते हैं। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि एक सौ सैंतीस करोड़ लोगों ने मैच को जीत लिया, बल्कि यहाँ बात हो रही है ग्यारह जो प्लेयर्स हैं इंडिया की टीम, उसकी बात हो रही है, उन्होंने मैच को जीत लिया। इसलिए यहाँ पर इंडिया वन द मैच में इंडिया जो लफ्ज़ है क्या है, synecdoche, ये होल है, पूरा है, ये एक पार्ट, एक हिस्से को बता रहा है, यानी ग्यारह जो उसमें प्लेयर उसके बारे में बात हो रही है, इसलिए ये synecdoche कहलाएगा। इसी तरह एक और एग्जांपल देखते हैं, व्हील्स। व्हील्स के माने पहिया या चक्का जिसको हम कहते हैं। अगर इससे एक सेंटेंस बना दिया जाए, I have bought four wheels, मैंने चार पहिए खरीदे हैं या चार चक्का मैंने ख़रीदा है। इसका मतलब ये नहीं होगा सिर्फ मैंने चार फोर व्हील्स खरीदे हैं, इसका मतलब ये होगा मैंने पूरी एक कार खरीदी है। जो व्हील्स है वो बता रही है पूरे कार को, ठीक है, कार का एक पार्ट है, इस पार्ट के ज़रिए से हम समझ रहे हैं कि पूरी कार, ठीक है। I have bought four wheels यानी मैंने एक कार खरीदी है, ये एक जो पार्ट है वो पूरी होल को बता रहा है, ठीक है, पूरे कार को। इस तरह और एग्जांपल देखते हैं, हंड्रेड हैंड्स यानी सौ हाथ। यहाँ पर जो हैंड्स है ये एक पार्ट है एक जिस्म का, मतलब ये है कि हंड्रेड हैंड्स से मुराद यहाँ होगा हंड्रेड वर्कर्स यानी सौ कर्मचारी। अगर कह दिया जाए इस काम को करने के लिए हंड्रेड हैंड्स लगेंगे, मतलब ये नहीं कि सिर्फ हाथ ही लगेंगे, इसका मतलब ये होगा कि इस काम को करने के लिए हंड्रेड वर्कर्स चाहिए तब ये काम होगा। तो यहाँ पर जो हैंड्स है वो क्या है, synecdoche है, वो किसको बता रहा है, पूरे जिस्म को बता रहा है, ठीक है।
इस तरह लास्ट एग्जांपल देख लेते हैं, हंड्रेड सेल्स। हंड्रेड सेल्स ये इस्तेमाल होता है शिप्स की जगह, यानी जहाज़ की जगह इस्तेमाल करते हैं हंड्रेड सेल्स, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अगर किसी चीज़ का एक पार्ट बताया जा रहा हो तो उससे पूरा होल समझेंगे, या कोई होल बताया जा रहा हो यानी पूरा बताया जा रहा हो तो उससे हम एक पार्ट भी समझ सकते हैं, जिस तरह इस एग्जाम्पल हमने देखा है। नेक्स्ट है metonymy. Metonymy is a figure of speech when something is used to represent something associated to it. Metonymy is a figure of speech. Metonymy एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है व्हेन समथिंग, जब कोई चीज़ इज़ यूज्ड इस्तेमाल की जाती है, टू रिप्रेजेंट उसकी जगह प्रतिनिधित्व करती है, समथिंग एसोसिएटेड टू इट जो उससे संबंध हो। एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल में दिया हुआ है द क्राउन. क्राउन के माने होता है ताज। ये जो ताज है ये किससे एसोसिएटेड है, किससे ताल्लुक़ रखता है ये ताज? ये ताज ताल्लुक़ रखता है किंग यानी राजा से। जब भी द क्राउन की बात हो तो वहाँ किंग मुराद लिया जाएगा यानी राजा। इसी तरह सेप्टर, सेप्टर यानी राजदंड। द सेप्टर के माने यहाँ होगा किंग यानी राजा, क्योंकि द सेप्टर ये एसोसिएटेड है किससे? राजा से, ठीक है, ये उसकी जगह रिप्रेजेंट करता है। इसी तरह एक और एग्जांपल देखते हैं, वाइट हाउस। जब भी वाइट हाउस का नाम लिया जाएगा वहाँ जो अमेरिका के प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति रहेंगे उससे मुराद होता है, ठीक है। वाइट हाउस से मुराद क्या है? यूएस के प्रेसिडेंट होता है, ठीक है, क्योंकि वाइट हाउस यूएस के प्रेसिडेंट से एसोसिएटेड है, उससे ताल्लुक़ रखता है, ठीक है। इसी तरह एक सेंटेंस के एग्जांपल देख लेते हैं। I have read all of Milton. I have read मैंने पढ़ा है, ऑल ऑफ मिल्टन। मिल्टन यहाँ क्या है? Metonymy है। यहाँ मिल्टन से मुराद मिल्टन की जितनी भी राइटिंग्स हैं उसको मैंने पढ़ा है, ठीक है। इसी तरह एक और एग्जांपल लास्ट वाला देख लेते हैं। The pen is mightier than sword. यहाँ पे दो लफ्ज़ है, एक पेन है एक स्वर्ड, यानी पेन ताकतवर है किससे ज़्यादा? तलवार से ज़्यादा ताकतवर है। यहाँ पेन और स्वर्ड दो Metonymy वर्ड दिया गया है। पेन से यहाँ मुराद कलम नहीं होगी, यहाँ पेन से मुराद वो होगा जो राइटिंग्स होती है यानी लेख। किसी ने कुछ कह दिया, जो शब्द होते हैं वो क्या होते हैं? माइटियर, ताकतवर होते हैं। किससे? स्वर्ड यानी तलवार। तलवार से मुराद यहाँ होगा आर्मी, ठीक है। जो किसी शख्स के लेख होंगे वो किसी आर्मी से ज़्यादा ताकतवर होते हैं। जैसे अगर कहीं हमें पीस चाहिए, अमन सुकून चाहिए किसी एरिए में, तो वहाँ हम तलवार से या फ़ौज से हम वहाँ शांति नहीं ला सकते, बल्कि वहाँ जो वर्ड्स हैं, शब्द हैं, उससे होगी। अगर हम वहाँ बैठकर बातचीत कर लेंगे, झगड़े को सुलझा लेंगे, तो वो बात हल हो जाएगी और वहाँ शांति होगी। इसीलिए कहा गया the pen is mightier than sword. जो कलम है वो स्वर्ड से ज़्यादा क्या है? ताकतवर है। इसी तरह पेन से मुराद हम बहुत चीज़ ले सकते हैं, लेखक भी हो सकता है, ठीक है। ये दोनों वर्ड क्या है? पेन और स्वर्ड Metonymy है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको Synecdoche और Metonymy समझ में आ गई होगी। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो आप उस कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video.